और आज की इस video में मैं बताने वाला हूँ कि आप अपने pf ka password bhul gaye hain, यानी आप अपने pf का नया पासवर्ड बनाना चाहते हैं, यानी आप अपने pf account का password change करना चाहते हैं, या फिर आप अपने uan number के अगेंस्ट नया पासवर्ड जनरेट करना चाहते हैं, तो इस video में बिल्कुल मैं बताऊंगा कि आप अपना नया पासवर्ड कैसे जनरेट करेंगे या फिर अपना पासवर्ड कैसे चेंज करेंगे, इसकी जानकारी इस video में बिल्कुल मैं आप लोगों को देने वाला हूं। तो दोस्तों, जब भी आप कोई कंपनी, कोई भी इस्टेब्लिशमेंट ज्वाइन करते हैं तो, तो epfo के द्वारा यानी एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा आपके लिए एक uan number allotment किया जाता है, यानी आपके लिए एक यूनिवर्सल अकाउंट अलॉटमेंट किया जाता है। और आपको अपने pf account को मैनेज करने के लिए या फिर आपको अपने pf का बैलेंस चेक करने के लिए, आपको pf के पासबुक डाउनलोड करने के लिए या फिर आपको अपने pf account का केवाईसी करने के लिए, यानी आपको अपने pf account में एक्सेस करने के लिए, इंटर करने के लिए आपके पास एक पासवर्ड होना चाहिए। तो चलिए इस video में बिल्कुल मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप अपने uan number के अगेंस्ट नया पासवर्ड कैसे जनरेट करेंगे या फिर आप अपने pf ka password change करना चाहते हैं तो दूसरा पासवर्ड कैसे चेंज करेंगे, इसकी जानकारी इस video में। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करिए और बगल में जो बेल आइकन दिया है उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि इस तरह का कोई भी इंफॉर्मेशन मैं अपने चैनल पे अपलोड करता हूं तो उसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए बने रहिए बिल्कुल लाइव, ये सारी जानकारी मैं स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे देने वाला हूँ। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेंगे और यहाँ पे टाइप करना है हमको pf portal. और pf portal type करने के बाद सर्च बार में टाइप करेंगे तो इस तरह से पेज आपके सामने खुल करके आ जाएगा। यहाँ थ्री डॉट पे और यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करके इसको डेस्कटॉप साइड मोड पे कर लेंगे, यहाँ से थोड़ा अच्छा दिखता है। तो फिर इस तरह से पेज आपके सामने खुल करके आ जाएगा। यहाँ पे जो मेम ये फर्स्ट वाला लिंक जो मेंबर होम दिख रहा है, मेंबर होम पे आपको क्लिक करना है और फिर इस तरह से मेंबर होम का पेज आपके सामने खुल करके आ जाएगा, यानी यूनिफाइड पोर्टल यहाँ पे खुल के आपके सामने आ जाएगा। चलिए मैं यहाँ बिल्कुल बताऊंगा। तो यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है, नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं forgotpassword, forgotpassword वाला जो आइकन दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। और forgotpassword वाला आइकन पे क्लिक करने के बाद इस तरह से पेज आपके सामने खुल करके आ जाएगा। यहाँ पे आपको अपना uan number type कर देना है, जो भी कपेक्षा है सेम कपेक्षा आपको यहाँ पे फिल कर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पे अपना uan number डाल देता हूँ। तो फिर यहाँ पे देख सकते हैं मैंने uan number type कर दिया है और यहाँ पे जो कपेक्षा दिख रहा है सेम कपेक्षा यहाँ पे हमको फिल कर देना है।
तो फिर यहाँ पे देख सकते हैं मैंने uan number type कर दिया है और जो भी कपेक्षा दिख रहा है, जो भी यहाँ पे कपेक्षा है सेम कपेक्षा यहाँ पे मैंने फिल कर दिया है और इस सबमिट वाले आइकन पे क्लिक करेंगे। तो सबमिट वाले आइकन पे क्लिक करने के बाद देखिए इस तरह से पेज आपके सामने खुल करके आ जाएगा। यहाँ पे आपको पूरा अपना नाम डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है और जेंडर यहाँ पे सेलेक्ट करना है। चलिए मैं यहाँ पे मैं पूरा नाम अपना डाल दूंगा। तो फिर देख सकते हैं यहाँ पे मैंने अपना नाम डाल दिया है और यहाँ पे अब जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ रहेगा डेट ऑफ बर्थ आपको डाल देना है। और यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ मैंने डाल दिया है और यहाँ पे हमको जेंडर सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए यहाँ पे मेल मैं सेलेक्ट कर ले रहा हूँ। और इसके बाद ये जो वेरीफाई वाला आइकन दिख रहा है, वेरीफाई वाले आइकन पे क्लिक करना है आपको। और वेरीफाई वाला आइकन क्लिक करने के बाद देखिए इस तरह से पेज आपके सामने खुल करके आ जाएगा।
जो भी यहाँ पे हम डिटेल डाले थे वो डिटेल वेरीफाई हो चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं वैलिडेट अगेंस्ट। और फिर यहाँ पे नीचे आएंगे, स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे फिर से एक बार आपको कपेक्षा टाइप कर देना है और जो भी आपका आधार नंबर है, आधार नंबर यहाँ पे आपको डालना है। तो चलिए मैं यहाँ पे कपेक्षा डाल देता हूँ। तो फिर यहाँ पे देख सकते हैं जो भी कपेक्षा है वो कपेक्षा मैंने यहाँ टाइप कर दिया है और ये आधार नंबर भी मैंने यहाँ पे डाल दिया है। और फिर यहाँ पे लेफ्ट वाले कॉर्नर में एस मार्क करना रहता है, यानी यानी यहाँ पे हमको परमिशन देना रहता है। तो चलिए यहाँ लेफ्ट वाले कॉर्नर पे एस मार्क कर दूंगा, ट्रिक कर दूंगा। और इसके बाद नीचे जो वेरीफाई वाला आइकन दिख रहा है, वेरीफाई पे एक बार फिर से आपको क्लिक करना है। और फिर इस तरह से पेज आपके सामने खुल करके आ जाएगा। और यहाँ स्क्रॉल डाउन करेंगे, नीचे जाएंगे तो, तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने जो आधार नंबर डाला था, आधार नंबर यहाँ पे वेरीफाई हो चुका है। देखिए यहाँ पे लिखा है डिटेल्स वैलिडेट। अब यहाँ पे देखिए यहाँ पे दिया है आधार लिंक मोबाइल नंबर। अब आपको यहाँ जो भी आपका आधार लिंक मोबाइल नंबर है, यानी आपके आधार कार्ड से जो मोबाइल नंबर लिंक है वो मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे डाल देना है। और फिर यहाँ पे देख सकते हैं मैंने आधार लिंक मोबाइल नंबर यानी जो भी रजिस्टर मोबाइल नंबर है हमारा मैंने यहाँ पे डाल दिया है। और फिर ये लेफ्ट साइड कॉर्नर पे फिर से एक बार आपको फिर से एक बार आपको परमिशन देना रहता है। चलिए मैं यहाँ पे एस मार्क ट्रिक मार्क कर दूंगा। और यहाँ पे गेट ओटीपी यानी जो भी आपका आधार बेस्ड मोबाइल नंबर है उस पर एक ओटीपी आएगा। तो चलिए गेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे। और गेट ओटीपी पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे ओटीपी सेंट सक्सेसफुली, यानी जो भी आधार लिंक मोबाइल नंबर मैंने डाला है उस मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंट सक्सेसफुली कर दिया गया है। और यहाँ पे हमको और हमको यहाँ पे एक ओटीपी रिसीव हो चुका है। चलिए ओटीपी हमको यहाँ पे अब डाल देना है। और फिर यहाँ पे देख सकते हैं जो ओटीपी रिसीव हुआ था वो ओटीपी मैंने यहाँ पे डाल दिया है। और ये जो कपेक्षा दिख रहा है सेम कपेक्षा फिर से एक बार मैंने फिल कर दिया है। और यहाँ पे वेरीफाई वाला जो आइकन दिख रहा है वेरीफाई वाले आइकन पे क्लिक करेंगे।
और वेरीफाई वाले आइकन पे क्लिक करने के बाद देखिए इस तरह से पेज आपके सामने खुल करके आ जाएगा। स्क्रॉल डाउन करेंगे, नीचे जाएंगे और फिर यहाँ पे देखिए आपको एक पासवर्ड बनाने का ऑप्शन यहाँ पे खुल करके आ गया है। तो नया पासवर्ड यहाँ पे आप बना सकते हैं या फिर यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे न्यू पासवर्ड और कंफर्म पासवर्ड। या तो चलिए मैं यहाँ पे एक पासवर्ड जनरेट कर लूँगा। तो चलिए मैं यहाँ पे एक पासवर्ड जनरेट कर लेता हूँ। एक पासवर्ड यहाँ पे मैं टाइप करता हूँ। तो फिर यहाँ पे देख सकते हैं मैंने न्यू पासवर्ड और कंफर्म पासवर्ड भी मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया है। और सबमिट पे टाइप करेंगे, सबमिट पे टाइप करेंगे तो ये आपका पासवर्ड जो है आपका नया पासवर्ड जनरेट हो जाएगा। यानी आप चेंज, अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो आपका यह पासवर्ड सक्सेसफुली चेंज हो जाएगा। तो चलिए मैं सबमिट वाले आइकन पे क्लिक करता हूँ और फिर देखिए इस तरह से पेज आपके सामने खुल करके आ जाएगा। आपने जो भी पासवर्ड चेंज किया है वो सक्सेसफुली यहाँ पे आपका पासवर्ड सेव हो चुका है। यहाँ पे देखिए लिखा है password change successfully, click here to login. अब यहाँ आपको आपका जो भी आपने पासवर्ड जनरेट किया है, जो भी पासवर्ड मैंने चेंज किया वो पासवर्ड सक्सेसफुली यहाँ पे चेंज हो चुका है। और click here to login, login पे क्लिक करेंगे और फिर से जाके अपने अकाउंट को लॉगिन करके आप देख लेंगे। तो चलिए मैं और लॉगिन पे क्लिक करने के बाद फिर से देखिए मेंबर होम वाले पेज पे हम आ गए यहाँ पे वापस। और यहाँ और यहाँ पे आपको अपना uan number, password और एक अपेक्षा डालना है और साइन इन पे टाइप करेंगे तो आप अपने अकाउंट में लॉगिन हो जाएंगे। तो चलिए, तो फिर यहाँ पे देख सकते हैं मैंने uan number यहाँ पे डाल दिया है और जो भी पासवर्ड मैंने अभी जनरेट किया, जो भी पासवर्ड मैंने अभी जनरेट किया, जो पासवर्ड मैंने अभी बनाया वो पासवर्ड यहाँ पे मैंने डाल दिया है। और ये जो का पिक्चर है सेम का पिक्चर यहाँ पे मैंने फिल कर दिया है और साइन इन पे टाइप करेंगे और फिर इस तरह से देखिए पेज आपके सामने खुल करके आ जाएगा। यानी इस तरह से आप अपने अकाउंट में लॉगिन हो जाएंगे। आता है तो इसको यहाँ से लेटर कर देंगे और फिर देखिए इस तरह से फाइनली आप अपने अकाउंट में लॉगिन हो जाएंगे, अपने अकाउंट में एक्सेस हो जाएंगे। तो, तो दोस्तों इस तरह से आप अपने uan number के अगेंस्ट पासवर्ड जनरेट कर सकते हैं। तो फिर मैं जहाँ तक समझता हूँ मैंने जो भी इंफॉर्मेशन आपको देने की कोशिश की है वो बिल्कुल आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले video में नए सब्जेक्ट और नए एनालिसिस के साथ। तब तक के लिए आप सभी लोगों को मेरा।